है एवरिवन वल्कुम बाक तो आ चानल ट्राइश्टी प्रॉपर्टी गुरू मैं हूँ आपकी होस दोस एंकर तरन्नुम तो आ गई हूँ हाजिर हो गई हूँ एक नई वीडियो के साथ तो आज मैं आपको एक बहुत अच्छा प्रजेक्ट दिखाने वाली हूँ जहां पे दिटेल्स प्रोवाइड करूंगी पूरे प्रोजेक्ट का टूर भी कर आऊंगी बढ़ उससे पहले इंजोई कीजे कुछ ग्लिप्स आज का जो हमारा प्रोजेक्ट है उसका नाम है ग्रीन वुर्ड भाए सुभाष मंगत ग्रूप जो लोकेटेड है 1 15 सेक्टर खरलांडरा हाइवे के ऊपर अगर मैं बात करूंगी तो यहां से आपका जो हाइवे है वो एप्रोक्सिमिटली 600 मीटर अवे आजाता है ना जादा हाइवे के नजदीक है प्रोजेक्ट ना जादा हाइवे से दूर है कि आपको कनेक्टिविटी का इशु हो या फिर हाइवे के नजदीक है तो आपको इस्टरबन सो जैसे नौइस वगर आते है गाड़ियों वगरा की तो वैसा भी कुछ नहीं है बहुत तो सब्सक्राइब करने से से आप कहीं के लिए एकसे सकते हैं पो ही माचल जाना आप जा सकते हैं वह आपका एक वी आर वन्जाब जो आपका बाईपास बन रहा है and second आजाएगा आपका VR6 रोड जो आपका New Chandigarh की साइट से बन रहा है वो सारे रोड यहां पर connect करने वाले हैं तो यहां से आप idea लगा सकते हैं कि connectivity यहां पर आपको कितनी अच्छी मिलने वाली है So guys, it's a complete 25 acres project जिसका main entry and exit gate आप यहां पर देख सकते हैं यह जो काफी लगजिरस सा यहां पर बन रहा है 3-day security मिल जाएगी आपको पूरे प्रोजेक्ट मेसे सिटी वी cameras मिल जाएगी and security guards आपके लिए यहां पर 24-7 available रहेंगे बात करेंगे amenities की तो project के starting में ही यहां पर आपका एक काफी अच्छा पार्क रहने वाला है जिसके साथ में यहां पर आपकी daily knit की shops आजाएंगी 25 total shops रहने वाली है जिसमें आपका daily knit का जितना भी सामान होता है वो यहां पर ही available आपको हो जाएगा बाहर आपको भाग दौड उसके लिए नहीं करनी पड़ी तो यह चलते हैं अंदर और बाखी चीजे भी आपको बताते हूं कि कहां पे आपके कौन से प्लोट्स रहने वाले हैं और क्या क्या चीजे आपके इसमें रहेंगे तो इस अर एक्ट्वल साइट जहां पर आपको मिलने वाले हैं प्लोट्स फ्रॉम हंडर स्क्रे यार्ड तो दिफ्रेंट साइजिस के प्लोट्स हैं बहुत सारे लोगों की यह पनी पसंद होती है कि हमें पार्क पेसिंग प्लोट चाहिए कुछ लोग सोचते हमें रोड फ क्योंकि यहां पर इनके पास वैसे भी बहुत ही लिमिटेड इन्वेंटरी बची हुई है अमिनिटी इसकी बाद मैंने पहले की जिसमें मैंने आपको बताया कि यहां पर स्टार्टिंग में का पार्क है उसके बाद इनकी 25 शॉप्स जो है वो कमर्शल रहने वाला जिसमें आपको डेली इनीट का समाल मिल जाएगा थीचे सिक्योरिटी रहने वाली है उसके अलावा गाईस प्रोजिक के अंदर यहां पे आपको टोटल सेवन पाक्स मिलने वाले हैं जो कि आपके ऐसे चोटे मोटे पाक्स नहीं होंगे अच्छे पाक्स होंगे जिन में आपको जियान रखना भी बहुत जादा जरूरी है तो वह फैसलेटी भी आपको यह प्रोजेक के अंदर ही प्रोवाइड करे हैं वह भी चोटा मोटा जिम नहीं होगा काफी बड़ा जिम आपको यहां पर प्रोवाइड किया जाएगा तो यह तो थी अमिनिटी इस की बात अब ब 25 स्क्वेर यार्ड, 126 स्क्वेर यार्ड, 138 स्क्वेर यार्ड and 150 स्क्वेर यार्ड तो इन साइजेज में से आप चूज कर सकते हैं कि आपको यहां पर कौन सा प्लॉट बाइ करना है कौन सी साइड में बाइ करना है, कौन सी साइड में करना है, कौन सी साइड में करना है, क एक आपका इस साइड पर रहने वाला है, तो डिफरेंट डिरेक्शन में गेट्स रहेंगे, ऐसा नहीं है कि आप जो जिस मर्जी रोड से आरे कि आपको में गेट से ही अंटर करना है, आप बाखी दो गेट से भी अंटर कर सकते हैं, ताउंचिप की बात करूंगी तो इसमें आपका पूरा जितना भी इलेक्ट्रिकल वाइरिंग आ जाएगा, वो सारा अंडर ग्राउंड रहेगा, स्टीवी प्लांट इनोंने यहां पर प्रोजेक्ट में ही लगा रखा है, आपका रेंवाटर हावेस्टिंग प्रोजेक्ट के अंदर ही बना रखा है, उसकी बाद पर जितना भी सीवेज वगरा का काम है, वो अल्मोस यहां पर दन हो चुका है, तो जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था, कि यह जो प्रोजेक्ट है, यह रेडिटु पॉजेशन प्रोजेक्ट है, रेरा अप्रोजेक्ट है, जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, अगर आप भी कोई ऐसा प्रोजेक्ट सर्च कर रहे हैं कि आपको अभी प्लाट बाइ करना है, और कुछ ही टाइम में आपको अपना कंस्रक्शन जो है वो शुरू कर देना है, तो यह प्रोजेक्ट आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट रहने वाला है, आईए इ प्राइजिंग की बात करूंगी, तो वो भी काफी अफोडेबल मिल रही है, आपको महाली के अकॉर्डिंग यहां पर, तो यह तो थी, आज की हमारी वीडियो, यही पर एंड करते हैं, तो अगर आपकी इस प्रोजेक्ट के लिए कोई भी और ख्वेरी हैं, तो स्क्रीन प आप सी ने ने वीडियो में, तिल देन ताटा, बाइ बाइ बाइ, तेक केर!